हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे। स्वागत है बच्चों आप सभी का फिर से मेरे YouTube channel Jareda online classes में। बच्चों आज हम सभी हल करेंगे हमारे विषय कला एवं शिल्प सप्ताह 25 कक्षा प्रथम की वर्कशीट। तो बच्चों वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। बच्चों आज का उपविषय है पंखा। तो बच्चों देखिए आज हम सभी पंखा बनाना यहाँ सीखेंगे। नीचे दिए गए चरणों को ध्यानपूर्वक देखिए और पंखे का एक सुंदर चित्र बनाकर इसमें रंग भरिए। तो देखिए आप सभी बच्चों को यहाँ पे पंखे का एक सुंदर सा चित्र बनाना है और उसमें आप सभी को रंग भरना है। तो देखिए बच्चों किस तरह से आप बनाएंगे पंखा। तो बच्चों इस तरह से पी आप सभी को बनाना आता है, पी बनाएंगे इस तरह से करके। इस तरह से आप इसे करेंगे, ठीक है। उसके बाद इस तरह से आप इसको करके और इसमें रंग भरेंगे। इस तरह से आप सभी को इसे बनाना है। अगला है बच्चों लिफाफा बनाना। तो देखिए बच्चों ऊपर दिए गए चरणों को देखकर एक लिफाफा बनाइए। तो आप सभी बच्चों देखिए यहाँ पे आपको कुछ चरण दिए गए हैं, कुछ स्टेप्स दिए गए हैं। तो एक आप बच्चों एक चौकोर कागज़ लेंगे, उसको दोनों तरफ से मोड़ देंगे, फिर ये नीचे वाला हिस्सा मोड़ देंगे तो वो इस तरह से बन जाएगा और फिर ऊपर वाला जब हिस्सा मोड़ेंगे तो वो इस तरह से एक लिफाफा बनकर आपके सामने तैयार हो जाएगा। अगला है भारत की स्वतंत्रता के पिचहत्तरवें वर्ष पर की जाने वाली गतिविधि। तो देखिए बच्चों आप सभी को पता है कि हर साल हम 15 अगस्त को हमारा स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं। तो बच्चों देखिए हमें क्या गतिविधि दी गई है कि नीचे दिए गए चित्र को बनाइए। अब देखिए बच्चों यहाँ कबूतर दिया गया है, ठीक है, कबूतर दिया गया है और यहाँ हमें तिरंगा के रंग दिए गए हैं। तो तिरंगे में हमारा कौन-कौन सा रंग होता है? केसरिया, सफ़ेद और हरा, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी को एक चित्र बनाना है। अगला है बच्चों संस्कारशाला, छोटी छोटी पर बड़ी बातें, जैसा आप सोचते हैं वैसा आप बन जाएंगे। खाना पीना रंग बिरंगे फल व खाद्य पदार्थ जैसे गाजर, मूली और खीरा की सलाद, गाजर का जूस, गुड़ और मूंगफली, पालक की सब्जी इत्यादि आप सभी को खाना है। गतिविधि, इस वर्ष आपने कौन सी पांच नई चीज़ें सीखी और कौन सी चीज़ें जिसे आप सीखना चाहते हैं परंतु सीख नहीं पाए। तो देखिए बच्चों आप सभी को यहाँ पे बोला गया है कि आपने इस साल क्या-क्या चीज़ें सीखी है, ठीक है, और आप ऐसी कौन-कौन सी चीज़ें हैं जो सीखना चाहते थे लेकिन आप नहीं सीख पाए हैं, तो वो सभी आपको यहाँ बताना है। खेल, रस्सी कूद खेल आपको खेलना है। दैनिक दिनचर्या, निम्नलिखित आदतों को अपनी दिनचर्या में शामिल करें। अपने माता-पिता का अभिवादन करके अपने दिन की शुरुआत करें। अपने दांतों को दिन में दो बार ब्रश करें। प्रतिदिन स्नान करें। खूब पानी पिए और संतुलित आहार लें। अपने चेहरे को छूने से बचें और अपने हाथों को बार-बार धोएं। अपना गृह कार्य समय पर पूरा करें। अगला है बच्चों, पानी से पैदा होने वाली बीमारियां जैसे डेंगू, मलेरिया और चिकनगुनिया आदि से बचने का एक ही उपाय, मच्छर पैदा ना होने दें। तो देखिए बच्चों, आप सभी को पता है कि जहाँ पानी होगा वहाँ मच्छर पैदा होंगे और मच्छर के काट खाने से हमें डेंगू, मलेरिया, चिकनगुनिया जैसी बीमारियाँ हो सकती हैं। तो इसके लिए हमें क्या करना है, देखिए सप्ताह में एक बार कूलर को साफ़ करके सुखाएं या उसमें एक बड़ा चम्मच टेमीफोस, डीजल या पेट्रोल का डालें। पानी की टंकियाँ व होदियों के ढक्कन हमेशा बंद रखें। टूटे फूटे बर्तन, टायर इत्यादि खुले में ना रखें, इनमें बरसात का पानी भर सकता है और मच्छर पैदा होते हैं। घर के आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें। चिड़ियों के पानी के बर्तन, मनी प्लांट, फ्रिज की डिफ्रॉस्टी, फेंगशुई पौधे का पानी इत्यादि प्रतिदिन एक बार अवश्य बदलें। तो बच्चों, ऐसा करने से हम मच्छरों के पैदा होने से मच्छरों को रोक सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से आप सभी को अपनी वर्कशीट को हल करना है। उम्मीद करती हूँ बच्चों सभी को अच्छे से समझ में आया होगा। बच्चों, अगर आप सभी को मेरा वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक बटन दबा करके सभी वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और नीचे दिए कमेंट बॉक्स में मुझे कमेंट ज़रूर लिखकर बताएं कि आप सभी को मेरा वीडियो कैसा लगा। और बच्चों, जो भी मेरे चैनल पे नए हैं, जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जो भी बच्चे मेरे वीडियो को देख रहे हैं, प्लीज़ आप सभी जल्दी से जाइए, लाल बटन दबाइए और सभी मेरे YouTube channel Jareda online classes को सब्सक्राइब कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए। आप सभी बच्चों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।